नमस्ते, रीजनल फ्लेवर्स में आपका स्वागत है अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिलकुल मत भूलिए आज हम बनाने वाले हैं पपीते का हलवा हलवा बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे एक धाई सो ग्राम का कच्चा पपीता और इसका छिलका और बीज निकाल कर अच्छी तरह से एक बार धोलेंगे उसके बाद हम इसे घिस लेंगे घिसने के लिए हम पतले वाले ग्रेटर का प्रयोग करेंगे ताकि ये जल्दी पक जाए और बहुत ही सावधानी से सारे पपीते को घिस लेंगे ये देखे हमने सारे पपीते को घिस लिया है उसके बाद हम लेंगे एक कड़ाई और उसमें डालेंगे दो टेबल स्पून देशी घी दो टेबिल स्पून घी डालने के बाद हम घी को गर्म होने देंगे और इसमें डालेंगे थोड़े से काजु और पंपकिन सीट्स और उन्हें सुनहरा होने तक भुन लेंगे सुनहरा होने के बाद हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे और कड़ाई में डालेंगे घिसा हुआ पपीता पपीते को बहुत ही सावधानी से डालिए ताकि घी के छीटे आपके उपर ना आए पपीते को हम घी के साथ अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर भुनेंगे हम इसे 5 मिनट तक के लिए भुनेंगे ताकि इसके रेशे थोड़े मुलायम हो जाए उसके बाद हम इसमें डालेंगे 2 कप दूद और दूद डालकर हम इसे मीडियम फ्लेम पर भुनेंगे हम इसे बीच बीच में चलाते हुए भुनेंगे ताकि ये नीचे से लगे नहीं अब इसे पकाते हुए लगभग 10 मिनट हो चुका है और ये 80 प्रतिशत पक चुका है अब हम इसे तब तक भुनेंगे जब तक ये कढाई छोड़ने न लगे या फिर इससे घी न निकल आए गुंते गुंते इसका सारा दूद सूख चुका है और ये कढाई छोड़ने लगा है अब इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे 1 फोर्थ कप चीनी और इसे चीनी के साथ भुनेंगे चीनी की करेमलाइस होने के बाद हम इसमें डाल देंगे वन फोर टेबल स्पून इलाइची पाउडर और इसे अच्छी तरह से भुनेंगे इसको हम तीन से चार मिनट तक मेडियम फ्लेम पर भुनेंगे और फिर इसमें डाल देंगे अपने भुने हुए काजू और पंकिन सीट्स और इसे हम पपीते के साथ अच्छी तरह से मिला द और यह देखिए इसका कलर बिल्कुल अलग हो चुका है और यह देखिए हमारा बहुत ही स्वादिष्ट और शांदार पपीते का हलवा बनकर तयार है अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए ताकि फ्यूचर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए आप से मिलते हैं अगरे वीडियो में